हेलो बच्चों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Alok motion classes में। बच्चों, आज हम आपके लिए जो आपकी सीजी बोर्ड का असाइनमेंट थ्री आ गया है माह अक्टूबर के, सो आपकी कक्षा दसवीं के विषय सामाजिक विज्ञान के सभी क्वेश्चन के आंसर इस वीडियो पर आज हम आपके लिए ले आए हैं। सारे आंसर आपको टाइप किए हुए मिलेंगे। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आपको अन्य विषय के वीडियो भी चाहिए तो आपको डिस्क्रिप्शन पे दिए गए लिंक के मदद से देख लेना है वीडियो को, या आप हमारे चैनल पे जाके देख सकते हैं। तो चलिए यहाँ पास देखते हैं प्रश्न क्रमांक एक। तो प्रश्न क्रमांक एक है, मोटे अनाजों के उत्पादन में कमी होने के क्या कारण है? तो यहाँ पास आप इसका आंसर देख सकते हैं, कितने बेहतरीन तरीके से लिखा हुआ है। देखिए क्या कारण है, यहाँ पास आप देख सकते हैं। वर्तमान में भारत में उगाई जाने वाले तीन प्रमुख मोटे अनाज वाली फसलें ज्वार, बाजरा और रागी है। इसके साथ ही भारत मोटे अनाजों की जैव अनुवांशिक रूप से विविध और स्वदेशी किस्मों के एक समृद्ध श्रृंखला को विकसित कर रहा है। चावल की तुलना में रोगी, मक्का, बाजरा और ज्वार की फसलें जलवायु परिवर्तन के प्रति कम संवेदनशील होती है। चरम जलवायु परिस्थितियों के कारण मोटे अनाजों के उत्पादन में मामूली कमी हो सकती है। मोटे अनाज की फसलें बारिश पर निर्भर होती है और खरीफ के मौसम में इनकी खेती की जाती है, इसलिए क्या मोटे अनाज की उत्पादन में कमी हो रही है। ठीक है, सो यहाँ पास आप देख सकते हैं, आप अपने प्रश्न क्रमांक एक का उत्तर तो यहाँ पास आपको ऐसे लिखना है। बच्चों, अगर आपको इसका PDf चाहिए तो आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, आप वहां से ज्वाइन कर सकते हैं या सर्च कर सकते हैं टेलीग्राम में जाके Alok Motion क्लासेस। तो चलिए यहाँ पास देखते हैं अगला क्वेश्चन। यहाँ पास क्वेश्चन नंबर टू, रूस में 1861-1940 के बीच किसानों की स्थिति में क्या परिवर्तन आए? ठीक है, तो यहाँ पास इसका आप आंसर देख पा रहे होंगे, यहाँ से आपका आंसर शुरू होता है। ठीक है, तो देखिए क्या परिवर्तन आए। सन 1861 ईस्वी तक रूस में कृषकों को अर्धदाय, ठीक है, के रूप में रखा गया था। किसान जमीन से बंधे थे और हैं, ठीक है, बिना भूस्वामियों की आज्ञा से दूसरे काम धंधे नहीं कर सकते थे या गांव छोड़कर नहीं जा सकते थे। 1861 ईस्वी में जार की एक घोषणा के बाद किसानों को इस प्रथा से मुक्ति मिली तो मगर मिली मगर तब भी जमीन भूस्वामियों के पास ही था।
और किसानों को यह जमीन ऊंचे किराए पर मिलती थी। जार की पहल पर भूस्वामियों ने कुछ जमीन किसानों को दी, मगर उसके लिए किसानों को बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ी। शासन की ओर से यह रकम भूस्वामियों को चुकाई गई और किसानों को इसे किस्तों में पटाना, जब तक वे इसे पटा नहीं देते उन्हें गांव छोड़कर जाने की अनुमति नहीं थी। सन 1917 ईस्वी तक कई पीढ़ियां बीतने पर भी किसान यह ऋण चुकाते रहे। कुछ मिलाकर 1861 के सुधार से भूस्वामी ही लाभान्वित हुए और किसान कानूनी रूप से आजाद तो हुए मगर आर्थिक रूप से बुरे हालातों में फंस गए। ठीक है, फिर इसके बाद आगे है, कई किसान उद्योगों में मजदूरी करने शहरों चले गए और कई किसान जार की सेना में भर्ती हो गए। अक्टूबर क्रांति 1917 के बाद लेनिन ने जमीन संबंधी ऐलान किया, जिसमें जिसमें भूस्वामियों की जमीन का राष्ट्रीयकरण और किसानों को जमीन का वितरण का ऐलान किया। हर गांव के गरीब किसानों की समितियों को वहां के भूस्वामियों की जमीन को आपस में बांटने का अधिकार दिया। 1917 के बाद भूस्वामियों की जमीन किसानों के बीच वितरित होने से अधिकांश कृषक मध्यम दर्जे के किसान बन गए और कुछ बड़े किसान भी थे, लेकिन खेती के तरीके अभी भी पारंपरिक थे और उत्पादन कम था। तीस साल बाद देखते दे हुए स्टालिन ने कृषि क्षेत्र में भारी बदलाव लाने की पहल की। इसके तहत किसानों को कहा गया कि वे अपने अपने खेतों को मिलाकर विशाल सामूहिक बनाएं ताकि बड़े पैमाने में खेती का की जा सके और खेतों में मशीन व अन्य आधुनिक तरीकों का उपयोग किया जा सके। अधिकांश छोटे व मध्यम किसान इसके लिए तैयार हुए, मगर ज़्यादातर बड़े किसान कुछ मध्यम किसानों के ने इनका विरोध किया। विरोध करने वालों पर जोर जबरदस्ती की गई और वे लाखों की संख्या में गिरफ्तार किए गए, काला पानी भेजे गए या मार डाले गए। ठीक है, इस जोर जबरदस्ती के कारण कुछ वर्ष रूस की कृषि संकटग्रस्त हो रही। फसल फलस्वरूप 1932 से 34 के बीच भीषण अकाल पड़ा और लाखों लोग भुखमरी के कारण, लेकिन 1936 तक यह कृषि करण का पूरा हुआ और रूस में निजी खेती लगभग समाप्त हो गई। 1937 के बाद कृषि का तेजी से विकास हुआ और औद्योगिकरण का फायदा उठाते हुए अपनी उत्पादकता को तेजी से बढ़ा सका। ठीक है, तो ये हो गए आपके प्रश्न क्रमांक दो का उत्तर। अब इसके बाद अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न क्रमांक तीन।
ऋण की सुविधा एक ओर हमारी आय बढ़ाने में सहायक होती है, वही दूसरी ओर कर्ज के जाल में फंसा देती है। कैसे, आसपास के उदाहरण से समझाइए। तो यहाँ पास आप इसका उत्तर देख सकते हैं। ऋण अगर औपचारिक क्षेत्र से लिया गया हो तो वह हमारी आय बढ़ाने में सहायता करता है। उदाहरण के लिए हमारे पड़ोसी श्याम ने किराए की दुकान से खोलने के लिए बैंक से दो लाख ऋण लिया, ठीक है। फिर इसके बाद इसके लिए इसके बदले में उसने अपना घर ऋण आधार के रूप में बैंक के पास बंधक बनाया। जब श्याम की दुकान दो महीने बाद अच्छी चलने लगी तो उसने ऋण की किस्त दस हजार प्रति माह देना आरंभ किया। धीरे धीरे उसकी दुकान अच्छी चलने लगी और तीन वर्ष में श्याम ने अपना पूरा ऋण चुका दिया तथा घर भी छुड़ा लिया। इस प्रकार ऋण ने श्याम की आय बढ़ाने में सहायता की। गांव के छोटे मोटे किसानों के पास औपचारिक क्षेत्र से ऋण प्राप्त करने के लिए खास अभाव का अभाव रहता है, जिसके कारण उन्हें गांव में ही महाजन से ऋण लेना पड़ता है। इसका ब्याज इतना अधिक होता है कि वो इसको चुका नहीं पाते और उसे दूसरा ऋण लेना पड़ जाता है। इस प्रकार गरीब लोग एक बार कर्ज के जाल में फंसते हैं तो उन्हें निकालना मुश्किल हो जाता है। ठीक है, सो ये हो गया आपके प्रश्न क्रमांक तीन का उत्तर, कैसे हमारे लिए अच्छा होता है और बुरा होता है ऋण। ठीक है, सो यहाँ पास आगे बढ़ते हैं। इसके बाद अगला प्रश्न है, प्रश्न क्रमांक चार है, मुद्रा किसे कहते हैं, मुद्रा के लिए मापन का आधार होना क्यों जरूरी है। तो यहाँ पास आप इसका उत्तर देख पाएंगे। यदि कोई वस्तु विशेष मूल्य का आधार निर्धारित करने में वस्तुओं तथा सेवाओं का आदान प्रदान करने में तथा अन्य मौद्रिक कार्यों में सामान्य रूप से प्रयोग की जाती है तो वह मुद्रा ही है, चाहे इसकी वैज्ञानिक भौतिक विशेषताएं कुछ भी हो। दूसरे शब्दों में इसे कह सकते हैं कि यह पैसे या धन के रूप में उस रूप को कहते हैं जिसमें दैनिक जीवन में क्रय और विक्रय होती है। इसमें सिक्के और कागज के नोट सम्मिलित होते हैं। आमतौर पर किसी देश में प्रयोग की जाने वाली मुद्रा उस देश की सरकारी व्यवस्था के अंतर्गत बनाई जाती है, जैसे भारत में रुपया है वह पैसा मुद्रा है। ठीक है, तो ये हो गया आपके मुद्रा किसे कहते हैं। ठीक है, अब आगे देखिए, अब वर्तमान में हम मुद्रा का प्रयोग करते हैं जो वस्तुओं और सेवाओं के मूल्यों को मापने में कठिनाई नहीं आती है, क्योंकि मुद्रा का मूल्य के मापदंड के रूप में प्रयोग किया जाता है। व्यापारिक फर्में अपने लाभ, लागत, हानि, कुल आय आदि का अनुमान आसानी से लगा सकते हैं। ठीक है, सो यहाँ पास आपके ये हो गया प्रश्न क्रमांक चार का उत्तर, और यहाँ पास आपके विशेष सामाजिक विज्ञान में प्रश्न क्रमांक चार ही दिए थे। तो उम्मीद करता हूँ आपने सभी इस आंसर को अच्छे से लिए लिखा होगा और आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही कमेंट सेक्शन में जाके बताइएगा कि वीडियो कैसे लगा और दोस्तों के साथ शेयर किए करिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो पर, तब तक के लिए बाय बाय।